प्रधानमंत्री narendra modi की मां हीराबा की तबीयत अचानक खराब हो गई और उन्हें अहमदाबाद के अस्पताल में भर्ती कराया गया। सांस में सुबह हुई तकलीफ की वजह से pm modi की मां यूएन मेहता अस्पताल में भर्ती हैं, जहां उनकी हालत स्थिर बताई जा रही है। डॉक्टर्स की टीम उनका इलाज कर रही है। pm modi की मां हीराबेन की तबीयत बिगड़ने की खबर सोशल मीडिया पर बेहद तेजी से फैल गई। ट्विटर पर बहुत सारे यूजर्स हीराबेन की सलामती की दुआएं कर रहे हैं। इनमें बीजेपी नेताओं और समर्थकों के अलावा कांग्रेस नेता राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी शामिल हैं। राहुल गांधी ने ट्वीट करके लिखा, एक मां और बेटे के बीच का प्यार अनंत और अनमोल होता है। मोदी जी, इस कठिन समय में मेरा प्यार और समर्थन आपके साथ है। मैं आशा करता हूं आपकी माता जी जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। वहीं pm modi की मां की तबीयत खराब होने की जानकारी मिलते ही प्रियंका गांधी ने भी ट्वीट किया और लिखा, प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी की माता जी के अस्वस्थ होने का समाचार प्राप्त हुआ। इस घड़ी में हम सब उनके साथ हैं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूं कि उन्हें जल्द स्वास्थ्य लाभ मिले। वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी हीराबा को याद करते हुए ट्वीट किया, आदरणीय श्रीमती heeraben modi जी के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी pm modi की मां के स्वास्थ्य लाभ को लेकर ट्वीट किया और कहा, प्रधानमंत्री narendra modi जी की माताजी के स्वास्थ्य लाभ की हम कामना करते हैं। आशा है वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। बता दें कि मां की तबीयत खराब होने के बाद जैसे ही प्रधानमंत्री को पता लगा तो वो सीधे UN Mehta Institute of Cardiology and Research Centre पहुंच गए, जहां उन्होंने अपनी मां से मुलाकात की और हेल्थ अपडेट लेने के बाद अस्पताल से दिल्ली के लिए रवाना हो गए। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak।